Hello friends, मैं आशीष आपका स्वागत करता हूं एक और नए और amazing video में। तो इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक audio amplifier circuit और ये जो audio amplifier circuit है बहुत ही पावरफुल होगा और ये मात्र दस रुपए में बनकर तैयार हो जाएगा। आप मार्केट में जाते हैं audio amplifier circuit लेने, वैसे पाँच वोल्ट पे audio amplifier circuit जो है मिलने वाले, जो कि पाँच वोल्ट पे डीसी से चलते हो, वो जो मार्केट में बहुत ही कम मिलते हैं। जैसे कि एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर सर्किट हो गया चौरासी जीरो तीन, वही हमको याद आ रहा है कि वही मिलता है, और भी एक दो सर्किट हैं जो कि मिलते हैं, बाकी और तो बहुत ज़्यादा सर्किट नहीं है। लेकिन ये भी जो है पचास से साठ रुपए के बीच में आपको मिलेंगे और ये जो सर्किट है वो दस रुपये में आपका बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप इसे पाँच वोल्ट पे चला सकते हैं, जैसे कि तीन दशमलव सात वोल्ट की बैटरी आती है, ये लिथियम आयन बैटरी, इससे भी आप चला सकते हैं और बहुत ही आसानी से वो चल जाएगा और बहुत ही पावरफुल ये जो सर्किट है वो होने वाला है। तो आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। मैंने एक एक स्टेप को, एक एक circuit diagram के एक एक कंपोनेंट को अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है कि आप इसे कैसे बनाएंगे। circuit diagram के जरिए मैंने पूरा का पूरा बता रखा है और लास्ट में इसकी टेस्टिंग दिखाई है, इसके पावर को दिखाया है कि आप इसे कैसे चलाएंगे। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। और इसे बनाने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन दबा दीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। Let's make it. तो इस वीडियो में जो हम सर्किट बनाएंगे, जो ऑडियो एम्पलीफायर की सर्किट बनाएंगे, उसका circuit diagram कुछ ऐसा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपके लिए मैंने बहुत ही सरल, बहुत ही सिंपल circuit diagram यहाँ पर बना के रखा है, जिसको आप देखते ही समझ जाएंगे कि कौन से कनेक्शन कहाँ करना है। लेकिन फिर भी मैं आपको इसको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि इसमें कौन-कौन से कंपोनेंट जो है मैंने यूज किए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो डी आठ सौ बयासी के Transistor यूज हुए हैं, एक 220 किलो ओम का रेजिस्टर यूज हुआ है, एक सैंतालीस माइक्रोफैराड और तिरसठ वोल्ट का कैपेसिटर यूज हुआ है और एक टेन के का पोटेंशियोमीटर यानी कि वेरिएबल रेजिस्टेंस यानी कि प्रीसेट आप कुछ भी बोल सकते हैं, यहाँ पे ऐसे लगा हुआ है। ठीक है, तो चलिए अब इस circuit diagram को मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको। वैसे ईजी है बहुत ही, आपको देखकर ही समझ में आ गया होगा कि कैसे कैसे कनेक्शन हुआ है, फिर भी मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो यहाँ पर हमें दो Transistor ऐसे रख लेने हैं और दोनों का बी और ई। अब मैं बता देता हूं कि ये जो ऐसे आप डी आठ सौ बयासी ऊपर लिखा हुआ रखेंगे तो ये जो है पहली लेग ई होगी यानी कि इमीटर, दूसरी लेग कलेक्टर होगी और तीसरी लेग जो है बेस होगी। तो ये जो है पहला वाला हमारा Transistor है और दूसरा वाला Transistor है, दोनों का एक का बेस और दूसरे का एमीटर एक साथ कनेक्ट कर देना है। ठीक है, फिर आगे बढ़ना है आपको। आगे बढ़ेंगे तो अब इसके कलेक्टर यानी दूसरा वाला जो Transistor है उसके कलेक्टर और बेस के बीच में एक 220 किलो ओम का रेजिस्टेंस लगाना है, जैसा कि यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है। फिर इसके बेस पे हमें कनेक्ट करना है एक तिरसठ वोल्ट और सैंतालीस माइक्रोफैराड का कैपेसिटर, जो कि कैपेसिटर का नेगेटिव हिस्सा जो रहेगा वो बेस की तरफ रहेगा और पॉजिटिव वाला जो हमारा पिन होगा वो जाएगा इधर और उसको हम कनेक्ट करेंगे एक प्रीसेट में। तो प्रीसेट की ऊपर वाली जो लेग होती है मैं आपको दिखा दूं, तो ये देखिए ये है हमारा प्रीसेट कुछ ऐसा होता है और इसका ऊपर वाला जो सिरा होगा यानी कि ऊपर वाली लेग है उस पर हम कनेक्ट करेंगे यहाँ से आ रहे कैपेसिटर के पॉजिटिव वाले टर्मिनल को, और इसके जो दाहिनी वाली लेग होगी उसको हम कनेक्ट करेंगे सीधा सीधा फर्स्ट वाला जो Transistor है उसके कलेक्टर के साथ, और यहाँ पर कनेक्ट करते ही हमारा कनेक्शन जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने आपको पूरा circuit diagram बताया। अब चलिए मैं ये बता देता हूँ कि कहाँ पे आपको बैटरी कनेक्ट करने हैं, कहाँ पे आपको ऑडियो का इनपुट देना है और कहाँ पे स्पीकर कनेक्ट करना है। तो इस पे आप 5 वोल्ट की बैटरी तक कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन 5 वोल्ट की बैटरी तो मार्केट में बहुत ही मुश्किल से मिलेगी आपको। लेकिन यहाँ पे जो हमें बैटरी मिलती है लिथियम आयन का जो स्टैंडर्ड उसका होता है तो 4 वोल्ट तक लगभग होता है, 3.7-4 वोल्ट तक होता है लगभग। तो चलिए उसको पहले हम इसमें पावर देने की बात करते हैं कि इसको पावर कहाँ से कहाँ तक देना है। तो हमें बैटरी में से पॉजिटिव नेगेटिव मिलेंगे तो उसका पॉजिटिव जो है हमें कनेक्ट करना है दूसरे वाले Transistor के कलेक्टर पे और नेगेटिव कनेक्ट करना है यहाँ पर पहले वाले Transistor के इमीटर पे। तो अब चलिए बात कर लेते हैं कि हम इसमें ऑडियो का इनपुट कहाँ से देंगे। ऑडियो का इनपुट या फिर आप ऑक्स केबल से दे रहे हैं या फिर आप ब्लूटूथ से दे रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर ऑडियो का इनपुट यहाँ पे देना है हमें प्रीसेट के बाएं वाले लेग पे, और यहाँ पे इस इनपुट का पॉजिटिव होगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं जहाँ पे बैटरी का नेगेटिव कनेक्ट है वहीं पे आपको जो हमारा ऑडियो है उसका इनपुट का नेगेटिव भी कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर बैटरी कनेक्ट हो गया और इस पे इनपुट भी दे दिया गया। अब चलिए यहाँ पर स्पीकर कहाँ कहाँ कनेक्ट करने हैं उसको भी हम बता देते हैं। तो स्पीकर जो है कनेक्ट करना है सीधा सीधा जहाँ पे बैटरी का पॉजिटिव कनेक्ट कर रहे हैं वहीं पे स्पीकर का भी पॉजिटिव कनेक्ट कर देंगे। और स्पीकर का नेगेटिव कहाँ कनेक्ट करना है, ये जो हमारा पहला वाला ये जो हमारा Transistor है उसके कलेक्टर पे कनेक्ट करना है जो कि हमारा जुड़ा हुआ है प्रीसेट की दाएं वाले लेग से। इसको आप ऐसे सीधा सीधा ले जा सकते हैं, कहीं भी कनेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे कनेक्ट कीजिए, यहाँ पे कनेक्ट कीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला क्योंकि दोनों एक साथ जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर आपने देखा कि सब कुछ पूरा कैसे बना हुआ है। तो I hope कि आपको ये हमारा circuit diagram बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं इसे सीधा कर देता हूँ ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकें। तो अभी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसका इससे जब भी फ्यूचर में बनाना हो तो आप इसका यूज कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इससे बनी आपको एक सर्किट दिखाते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो सर्किट है मैंने पहले से ही बना रखा है और ये जो है पूरा का पूरा बनकर कंप्लीट हो चुका है। सेम प्रिंसिपल पर बना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दो डी आठ सौ बयासी के जो है Transistor लगे हुए हैं, एक जो है 220 के का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, एक जो है आपको दिखाई दे रहा होगा कि तिरसठ वोल्ट और सैंतालीस माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर लगा हुआ है, एक प्रीसेट लगा हुआ है। That's it, बस इतने ही कंपोनेंट लगे हुए हैं। और जैसे आपको circuit diagram में मैंने बताया सेम उसी तरह ये भी कनेक्ट हुए हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप कि ये इनपुट ऑडियो का वायर है, ये स्पीकर का वायर है, मैंने लिख रखा है ताकि आपको जो है अच्छे से दिखा सकूँ। यहाँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो वायर है डीसी तीन दशमलव सात वोल्ट यहाँ से देना है पावर। तो यहाँ पर एक बात मैं बता दूँ कि ये वाली जो Transistor है थोड़ी गर्म होती है, जिसके लिए आपको हीट सिंक लगाना है। यहाँ पर मैंने एल्यूमिनियम का हीट सिंक लगा रखा है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप कि ये जो टू ट्वेंटी के का रेजिस्टेंस है, आप इसे घटा बढ़ा भी सकते हैं। मैं आपको एक और सर्किट दिखाता हूँ। तो ये देखिए, ये सर्किट भी देखिए, यहाँ पर मैंने हंड्रेड के का रेजिस्टेंस लगाया हुआ है और बाकी सब उसी तरह है और ये भी जो है बढ़िया काम कर रहा है। इसे मैंने खुला में दिखाया है ताकि आप जो है कनेक्शन जो है अच्छी तरीके से समझ जाए। कुछ है नहीं, बस सिंपल सा कनेक्शन है। चलिए इसको हटाते हैं और यहाँ पर मैंने पूरा व्यवस्था बना रखा है। अब चलिए इसको हम कनेक्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए होगी एक बैटरी, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बैटरी है, तीन दशमलव सात वोल्ट की बैटरी है। हाँ, तीन दशमलव सात वोल्ट की बैटरी है। एक ब्लूटूथ चाहिए होगा हमको, तो ब्लूटूथ मैं निकाल लेता हूँ। तो ये देखिए, ये है ब्लूटूथ, जिससे कि हम इसको इनपुट देंगे। तो और एक स्पीकर चाहिए होगा, यहाँ पर देख सकते हैं आप कि ये स्पीकर है मेरे पास, आप ये स्पीकर भी चला सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इस पर हम कनेक्ट करते हैं। ये थोड़ा छोटा स्पीकर है तो अच्छा रहेगा ये छोटा। तो हम इसको इसी स्पीकर में कनेक्ट करेंगे। ये वाले स्पीकर में भी मैं चला कर दिखा दूंगा, लेकिन उतना बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं होगा क्योंकि ये जो है हैवी स्पीकर है, चार ओम छः वोल्ट का। और आप इस पर भी चला कर दिखा सकता हूँ, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं है दोस्तों, ये सारे स्पीकर्स अच्छे से नहीं बजेंगे। आपको ऐसे ही स्पीकर चाहिए, थोड़ा सा इससे बड़ा ले सकते हो, थोड़ा सा चार इंच के लगभग आप स्पीकर ले सकते हो, तीन चार इंच के लगभग में रखिएगा तो अच्छा जो है बजेगा। चलिए अब हम इसको कनेक्ट करते हैं। पहले हम पूरा कनेक्ट कर लेते हैं, सिंपल सा है, आप तो ये जानते ही होंगे। इनपुट में यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको बैटरी से कनेक्ट करना है और इसको जो है ये दोनों जो है इनपुट में कनेक्ट कर देना है, सीधा जहाँ पे इनपुट लिखा हुआ है, और बैटरी का बैटरी में कनेक्ट कर देना है, स्पीकर का स्पीकर में कनेक्ट कर। तो चलिए इसको हम कनेक्ट कर लेते हैं। चलिए अब हम इस सर्किट की टेस्टिंग देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक स्पीकर कनेक्ट कर रखा है, एक तीन दशमलव सात वोल्ट की बैटरी कनेक्ट कर रखा है। इसको ऑडियो का इनपुट देने के लिए एक ब्लूटूथ का पैनल मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर रखा है। इसकी जगह पे आप जो है ऑक्स केबल भी कनेक्ट कर सकते हो। तो चलिए अब मैंने इसको इस फ़ोन से जो है पेयर करा रखा है। चलिए इसको मैं प्ले करता हूँ और फिर आपको साउंड सुनाता हूँ। थोड़ी देर के लिए मैं चुप हो जाता हूँ, आप इसका साउंड सुनिए।
तो ये जो स्पीकर है ये खुला में है, इसलिए ये उतना अच्छा साउंड नहीं दे पा रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ऐसे जो है कुछ अलग साउंड है, लेकिन अगर मैं इसको ऐसे ढक दूं, जैसे कि मैं अभी आपको दिखाता हूं, ऐसे ये देखिए, तो साउंड में बहुत ही ज़्यादा, तो साउंड में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस आ जा रहा है। तो आप अगर इसको पैक करके बनाते हैं अच्छे से तो ये बहुत ही कमाल का ऑडियो एम्पलीफायर बनने वाला है। तो आपको हमारा ये आइडिया कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए। आप मुझे INSTAGRAM पे फॉलो कर सकते हैं, INSTAGRAM का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कैसे ही नए और amazing video में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। बाय।